Hello all of you, कैसे हो सब लोग? टेंथ की बोर्ड एग्जाम्स कैंसिल होने की खुशी तो बहुत बना रहे होंगे सबके सब। चलो कोई ना, अपने को तो Maths पढ़ना है, Maths ही अपने काम आने वाला है। तो मैं वापस वही बेसिक कंसेप्ट से चल रहा हूँ। जो बेसिक गलतियाँ एट नाइन टेंथ में होती आती है वो मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बनाए हैं, अगर तुमने देखे हो तो। एक तो long division जो हर जगह काम आने वाला है तुमको, जब भी एल्जेब्रिक इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो long division का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। उससे पहले वीडियो में अपन ने पढ़ा था रूट्स, रैशनलाइजेशन और बेसिक कंसेप्ट पढ़े थे Maths के। आज अपने वैसा ही कोई एक टॉपिक लेने वाले हैं जो तुम सबके काम आने वाला है। उस टॉपिक का नाम है Middle term splitting, या फिर मैं बोल सकता हूँ factorization. नाम तो सुना है सब लोगों ने, Middle term splitting है बहुत इजी टॉपिक, पर गलतियां बहुत करते हैं इसमें भी। So start all of you, books और पेन लेके बैठने का हमेशा Maths की क्लास में। एक एक सब मेरे साथ सॉल्व करते रहो, मेरी गारंटी है लास्ट तक तुमको ऐसा लगेगा कि यस कंप्लीट हो चुका है। लास्ट में गिनती के चार सौ होमवर्क दूंगा मैं सब, उसके आंसर्स मुझे तुम्हारे कमेंट बॉक्स में चाहिए ही चाहिए। जो जो सॉल्व करेगा मुझे सबके आंसर्स कमेंट बॉक्स में चाहिए। यस ऑल ऑफ you, चलो स्टार्ट करते हैं middle term splitting. Middle term splitting पढ़ने वाले हैं अपने। तो Middle term splitting क्या होता है, कैसे सॉल्व करते हैं, वो चीज मैं बताने वाला हूँ। Middle term splitting नॉर्मली हमेशा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए लगता है। किसके लिए लगता है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए लगता है। उसका जनरल फॉर्म कुछ इस प्रकार में होना चाहिए, a x square plus b x plus c is equals to zero. जब कभी भी ऐसी कोई जनरल इक्वेशन होगी तो उसके लिए हम लोग Middle term splitting का यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स के साथ ही चालू करेंगे अपने, वही अपना रूटीन, दस example, topic completed. Yes all of you. चलो सबसे पहला एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं तुमको, सबसे basic example, x square plus four x plus three is equals to zero. Middle term split करना है आपको। क्या करना है? Middle term splitting. नाम से पता चल रहा है कि बीच वाले टर्म को हमको स्प्लिट करना है, बीच वाले टर्म को हमको स्प्लिट करना है। कैसे करते हैं स्प्लिटिंग? नॉर्मल चीज हमेशा ध्यान रखना, फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर को मल्टीप्लाई। नंबर्स की बात कर रहा हूं मैं, ओनली कोफिशिएंट्स, ओनली कोफिशिएंट्स को मुझे मल्टीप्लाई करना है। मेरा फर्स्ट नंबर है वन, मेरा लास्ट नंबर है थ्री, तो वन थ्री जा थ्री, वन थ्री जा three. All of you got it. इसके फैक्टर्स बनाओ, क्या बनाने हमको? इसके फैक्टर्स बनाने हैं। वन थ्री जा थ्री, और एक ही फैक्टर है इसके, तो एक ही फैक्टर है। इस फैक्टर की हेल्प से मुझे प्लस या माइनस करके फोर एक्स बनाना है, प्लस या माइनस करके फोर एक्स बनाना है। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, x square plus x plus three x plus three is equals to zero. यही तो किया, फैक्टर का यूज किया, वन और थ्री एक्स, वन एक्स और थ्री एक्स फैक्टर का यूज किया और मेरा आंसर आ गया। अब इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज और क्या है? कॉमन निकालना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज और क्या है? कॉमन निकालना। दोनों में से कॉमन क्या निकलेगा? एक्स निकलेगा।
दोनों में से कॉमन क्या निकलेगा, x निकलेगा, ब्रैकेट में बचेगा x plus one. जब कुछ नहीं है तो सबका मालिक एक, जब अंदर कुछ नहीं बच रहा है तो सबका मालिक एक, वन। इन दोनों में से कॉमन निकालूंगा, थ्री निकलेगा। साइन कौन सी आएगी, जो भी साइन यहाँ पे प्रेजेंट होगा उस साइन को मुझे कॉमन निकालना है। प्लस थ्री कॉमन निकलेगा, क्या कॉमन निकलेगा, प्लस थ्री। वापस ब्रैकेट बचा x, यहाँ पे थ्री तो बाहर चला गया तो सबका मालिक एक, one. Yes all of you, yes all of you. हमेशा ध्यान रखना ब्रैकेट सेम है मतलब तुमने सही किया है, ब्रैकेट सेम है मतलब तुमने सही किया है। जो ब्रैकेट सेम है उसको एक बार कॉपी आउट कर लो, जो रिमेनिंग पार्ट है x plus three उसको एक बार कॉपी आउट कर लो, तुम्हारा आंसर आ गया, तुम्हारा आंसर आ गया। Clear all of you? बहुत इजी लगा होगा सबको। चलो एक बार वापस इस चीज का मैं रिवीजन करवा सकता हूं। हमेशा क्या करना है हमको ध्यान रखना, फर्स्ट कोफिशिएंट लास्ट कोफिशिएंट दोनों को मल्टीप्लाई करो, लिख दिया मैंने मल्टीप्लाई करके यहाँ पे, उसके फैक्टर्स बनाओ, क्या बनाने उसके फैक्टर्स बनाओ, फैक्टर्स बना भी दिए, ठीक है। अब वो फैक्टर्स को मुझे बीच वाले नंबर में स्प्लिट करना है फोर में, तो x plus three x, x plus three x, x plus three x, yes very good. दोनों में से कॉमन x, bracket में बचेगा x plus one, दोनों में से कॉमन थ्री, ब्रैकेट में बचेगा x plus one is equals to zero. Bracket अगर सेम है तो खुश हो जाओ कि भाई तुम लोगों ने सही किया है, तो x plus one x plus one common, x plus three is equals to zero. Clear all of you? आया सबको समझ में? चलो सेकंड एग्जांपल की ओर बढ़ते हैं। एक्स स्क्वायर, अभी इजी इजी एग्जांपल कराऊंगा, plus seven x plus ten is equals to zero. Level बढ़ेगा, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा, ठीक है। बेसिक से लेवल से चालू करना है। वापस क्या मैंने सिखाया था, फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर का मल्टीप्लीकेशन। फर्स्ट नंबर क्या है वन, लास्ट नंबर क्या है टेन, तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन हो गया ten. Am I right? Yes. Factors बनाओ, वन टेन जा टेन, टू फाइव जा टेन, थ्री के टेबल में नहीं आता, फोर के टेबल में नहीं आता, फाइव के टेबल में ऑलरेडी मैंने लिख लिया। Yes all of you. Factors बनाए, अब मुझे क्या लाना है सेवन। क्या इससे कभी सेवन बन सकता है? नहीं। One plus ten eleven, one minus ten nine, उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं है। इससे बन सकता है? Yes. Two plus five seven, two plus five seven. चलो ले लेते हैं, x square plus two x plus five x plus ten is equals to zero. आई बात समझ में? आई बात समझ में? अब वापस क्या करना है मुझे, कॉमन लेना है। क्या करना है? Common. X x common, bracket बचेगा x plus two, bracket बचेगा x plus two, five common, ब्रैकेट बचेगा x plus two. Wow, same bracket, खुश हो जाओ। टू कैसे बचा समझ पड़ा ना, फाइव कॉमन, तो ये नहीं कि टेन में से फाइव चला गया फाइव बचा, नहीं, टेन को हमने मल्टीप्लाई वाला देखा है, फाइव टू जा टेन, फाइव गया तो क्या बचा, टू बचा। समझ लो मल्टीप्लीकेशन नहीं है, माइनस नहीं किया कि टेन में से फाइव को माइनस कर दिया तो सर फाइव ही बचेगा, आपने टू क्यों बोला सर, ऐसा नहीं होता है, फाइव टू जा टेन होता है, फाइव कॉमन गया तो बचा कितना, टू। चलो x plus two same bracket लिख लो पहले, x plus two, बचा हुआ टर्म क्या है, x plus five is equals to zero. आया समझ में? अब थोड़ा कॉन्फिडेंस आ रहा है, यस दो सम कर लिए, हमको आता है factorization अब, यस। चलो एक सम थोड़ा और अच्छा, देखो लेवल तो बढ़ते रहेगा, लेवल का ही मजा है, एक सम थोड़ा और अच्छा, ठीक है। थर्ड सम करवा रहा हूं मैं तुमको, x square plus three x minus four is equals to zero. O minus आ गया अब इसके अंदर, क्या बोलते हो, है ना। चलो कोई टेंशन नहीं, हमको तो सब आता है। मैंने क्या चीज बताई थी, फर्स्ट टर्म और लास्ट नंबर को मल्टीप्लाई करो, वन फोर जा फोर, देखो साइन का मतलब नहीं है, उससे अपने लास्ट में सेट ऑफ हो जाएगा, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। फोर के factorization, वन फोर जा फोर, टू टू जा फोर, यस यस। थ्री बनाना है, इससे बनेगा नहीं, इससे बनेगा यस। थ्री कैसे बनेगा, फोर माइनस वन बनेगा, फोर माइनस वन बनेगा, हाँ चलो निकालते हैं। X square plus four x minus x minus four is equals to zero. Four minus one three होता है ना, मैंने तो वही बोला था फोर माइनस वन थ्री। चलो कॉमन लेते हैं, दोनों में से कॉमन क्या होगा, x, bracket में बचेगा x plus four, bracket में बचेगा x plus four. इन दोनों में से कॉमन, अरे यार कुछ कॉमन ही नहीं निकल रहा। अब जब कुछ नहीं निकलता है तो सबका मालिक एक, वन ले लो। साइन कौन सी बोली थी मैंने, ये वाली sign, minus one minus one. अब अंदर बचेगा x plus four is equals to zero. Plus कैसे आ गया, इधर तो माइनस था, मैंने प्लस कैसे ले लिया। ये ध्यान रखना हमेशा, वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप है। जब भी अगर माइनस कॉमन निकलता है तो अंदर की साइन क्या होती है, चेंज। अंदर की साइन क्या होती है, चेंज होती है। ब्रैकेट देखो सेम बन गया ना, खुश हो जाओ कि हमारा वापस सही है। x plus four अंदर बचा x minus one is equals to zero. Got it all of you? आ रही है सबको बात समझ में? तीन एग्जाम्पल हो गए अपने, पता भी चला तुम लोगों को, है ना। चलो एक और एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हुए, दस एग्जाम्पल करेंगे मेरे हिसाब से कॉन्फिडेंस बिल्टअप पूरा हो जाएगा। और चार होमवर्क दूंगा और वो चार मेरे फेवरेट सम्स हैं, वो मैं हर एक बच्चे को करवाता हूँ जब भी मेरे पास कोई पढ़ने आता है। और वो अगर चारों सही हो गए तो कमेंट बॉक्स में चारों के आंसर्स मुझे दे देना। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चारों सम होंगे वो तुम सबके लिए, समझ रहे हो। चलो नेक्स्ट, एक इजी एग्जांपल देता हूं, x square minus six x plus nine is equals to zero. मेरे को तो देखो एक ही चीज सिखाई थी, क्या सिखाया था तुम लोगों को कि फर्स्ट और लास्ट नंबर को मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट नंबर है वन, लास्ट नंबर है नाइन, तो मल्टीप्लीकेशन हो गया नाइन। वापस वन नाइन जा नाइन, टू की टेबल में नहीं आता, थ्री की टेबल में थ्री जा, फोर की टेबल में नहीं आता, फाइव की टेबल में नहीं आता, सिक्स की टेबल में नहीं, छोड़ दो, इतना बहुत भाई आगे नहीं काम आएगा। नाइन वन से लिखोगे वो तो एक ही बात है, है ना। क्या बनाना है, सिक्स, इससे बनेगा नहीं, वन प्लस नाइन टेन होता है, वन माइनस नाइन एट होता है, three plus three, yes three plus three करने से होगा, पर मुझे तो माइनस सिक्स चाहिए। क्या चाहिए मुझे, माइनस सिक्स। तो मैं क्या करूंगा, माइनस थ्री और माइनस थ्री, क्या करूंगा, माइनस थ्री और माइनस थ्री। ध्यान रखना एक एक समय कुछ अलग अलग चीजें आ रही है, माइनस माइनस प्लस, तो माइनस थ्री माइनस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स, कितना हो जाएगा, minus six. X common, bracket में बचेगा x minus three, दोनों में से कॉमन माइनस थ्री, ध्यान रखना मैंने बोला था साइन के साथ कॉमन होगा, अंदर बचेगा x, ओ साइन चेंज होगी, याद है ना सबको, और इधर बचेगा थ्री। वाओ ब्रैकेट सेम, एक हो गया x minus three, दूसरा ओ वाओ दूसरा भी सेम ब्रैकेट बना x minus three. तो this is my final answer. आई बात समझ में सबको? चार example clear all of you, पक्का पक्का पक्का? चलो एक और एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। कॉपी करते रहना, साथ में सॉल्व करते रहना, तो तुमको चीजें अपने आप समझ में आएगी, अपने आप समझ में आएगा सबको सब कुछ। चलो फिफ्थ एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। थोड़ा डिफरेंट दे रहा हूं, आगे नंबर दे दिया आपकी बार मैंने, four x square plus nine x plus five is equals to zero. अभी तक आगे एक में भी नंबर नहीं दिया था, इसमें सबसे पहले आगे नंबर दिया, उससे क्या फर्क पड़ेगा? मुझे तो सर ने क्या सिखाया है, फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर को मल्टीप्लाई करना सिखाया है। फर्स्ट नंबर है फोर, लास्ट नंबर है फाइव, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर फाइव जा ट्वेंटी। चलो फैक्टर्स बनाते, इसके फैक्टर्स बनेंगे मस्त। वन ट्वेंटी जा ट्वेंटी, टू टेन जा ट्वेंटी, थ्री में नहीं, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फाइव फोर, अरे यार इतने ही बने इसके भी फैक्टर्स, तो फैक्टर्स तो इतने ही बन रहे हैं, इससे तो बन ही नहीं सकता इतना छोटा number. Ten plus two twelve, ten minus two eight, अरे यार नाइन चाहिए था मुझे तो, अरे वाह ये रहा nine, four plus five nine. चलो four x square plus four x plus five x plus five is equals to zero. Got it all of you? Common निकालो, अब तो इजी हो गया, अब तो सबको इजी लग रहा होगा। फोर और एक्स दोनों कॉमन निकलेगा, ध्यान रखना। एक्स बचा यहाँ पे कुछ नहीं तो उसका मतलब सबका मालिक एक, दोनों में से कॉमन फाइव, अंदर x plus one is equals to zero. X plus one same बन गया। अब खुश नहीं होना, अरे अब तो आता है हमको, अब क्या खुश होना, पहले नहीं आता था तब खुश होते थे, अब तो हमको भी आने लग गया Middle term splitting.
Second, four x plus five is equals to zero. This is your final answer. Got it all of you? Got it all of you? पांच सम हो गए हैं, कॉन्फिडेंस बिल्टअप हो रहा है, होते रहेगा होते रहेगा, डोंट. चलो एक और नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं, सिक्स सम। एक और नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं, सिक्स सम। अब एक और मजेदार चीज देता हूं, six x square minus five x minus six is equals to zero. Six x square minus five x minus six is equals to zero. चालू करें, सिक्स सिक्स thirty six, six six thirty six. और यार फैक्टर्स तो बहुत बन सकते हैं इसके भी। वन थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स, to की टेबल में एटीन, थ्री की टेबल में ट्वेल्व, फोर की टेबल में नाइन, फाइव की में नहीं, सिक्स की टेबल में सिक्स, सेवन में नहीं, एट में नहीं। इतने सारे फैक्टर्स पहली बार बने हैं कोई सम के। चलो क्या बनाना है हमको बीच में, फाइव। देखो बड़े नंबर से तो फाइव बनना नहीं है, यहां तक तो भूल जाओ। प्लस करोगे तो भी नहीं बनेगा, माइनस करोगे तो भी नहीं बनेगा, इन दो से भी नहीं बन रहा है, इस एक से ही बन रहा है ना। नाइन माइनस फोर फाइव होता है, नाइन माइनस फोर फाइव होता है। चलो बनाते हैं सिक्स एक्स स्क्वायर। ओ ध्यान रखना एक और चीज, मुझे माइनस नाइन चाहिए, माइनस फाइव, तो मैं लूंगा minus nine x plus four x minus six is equals to zero. खास ध्यान रखना है इस पे। मुझे क्या बनाना था, माइनस फाइव, मैं फोर माइनस नाइन लिया तो मैंने क्या लिया फोर माइनस नाइन, क्योंकि माइनस फाइव तो तभी बनेगा। Yes all of you. चलो कॉमन लेते हैं फर्स्ट दो में से वापस, थ्री कॉमन एक्स कॉमन, तो इधर बचेगा टू एक्स माइनस थ्री। क्या बचेगा, टू एक्स माइनस थ्री। इन दोनों में से कॉमन टू, क्या बचेगा अंदर वापस, two x minus three is equals to zero. अगर समझ नहीं पड़े ना क्या बचता है, सेम ब्रैकेट लिख लो ना यार, किसको पता चलेगा, फिर चेक कर लेंगे। कैसे चेक करने का, टू टू जा फोर एक्स, टू थ्री जा सिक्स, यस मतलब मैंने सही किया है। समझ पड़ी सबको बात। पहला ब्रैकेट कॉपी कर लिया कॉमन वाला, दूसरा three x plus two is equals to zero. This is my final answer. आया समझ में? छह एग्जाम्पल कर लिए तुम लोगों ने, कितने एग्जाम्पल कर लिए है, छह एग्जाम्पल। अब तक तो समझ में आ गया। अब तो ऐसा होना चाहिए मैं क्वेश्चन लिखूं, पॉज करो दो मिनट खुद सॉल्व करो, फिर आंसर चेक करो कि तुमने सही किया है या नहीं किया है। Am I right? चलो सेवंथ एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हुए, सेवंथ एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हुए, six x square minus three plus seven x, ऐसा कुछ दिया हुआ है तुम।
क्या करोगे? सॉल्व कर लो। चलो first number six, last number seven. क्या हुआ, गलत बोल रहा हूं मैं कुछ? हाँ गलत बोल रहा हूं। क्या? सबसे पहले मुझे इनको अरेंज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले मुझे इनको अरेंज करना पड़ेगा। Six x square plus seven x minus three is equals to zero. हमेशा अरेंजमेंट यही होना चाहिए, हमेशा अरेंजमेंट यही होना चाहिए। क्लियर ऑल ऑफ you? आ रहा है ना? चलो first number six, last number three, six three जा एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन, वन एटीन जा एटीन, टू नाइन जा एटीन, थ्री के टेबल में सिक्स टाइम, फोर के टेबल में नहीं, फाइव के टेबल में नहीं, इतने ही फैक्टर्स बनेंगे। यस, देखो ये बड़ा नंबर तो हटा ही देने का सबसे पहले। हमको जब पता है छोटा सा नंबर लाना तो हटा दो, ओ दोनों चीज पर ओ सेवन लाना है तो ये भी हटा दो। सिक्स प्लस थ्री नाइन होता है, सिक्स माइनस थ्री थ्री होता है, बचेगा मेरे पास यही टू माइनस नाइन या नाइन माइनस टू। कौन सा करूंगा बताओ, टू माइनस नाइन या नाइन माइनस टू? देखो टू माइनस नाइन करोगे तो क्या बचेगा, माइनस सेवन, पर मुझे तो प्लस सेवन चाहिए, मुझे तो क्या चाहिए, प्लस सेवन। तो मैं लिखूंगा six x square plus nine x minus two x minus three is equals to zero. आई बात समझ में सबको? नाइन माइनस टू कितना होता है, थ्री होता है। कितना होता है, थ्री होता है। नाइन माइनस टू सेवन होता है। कितना होता है, सेवन होता है। थ्री एक्स कॉमन, अंदर बचेगा two x plus three. Got it all of you? Yes. अरे कुछ कॉमन नहीं निकला अब, साई बाबा सबका मालिक एक। Two x plus three is equals to zero. देखो ये ध्यान रखना, माइनस कॉमन होगा तो अंदर की साइन चेंज होगी, माइनस कॉमन होगा तो अंदर की साइन चेंज होगी। चलो टू एक्स प्लस थ्री पहला bracket, three x minus one दूसरा ब्रैकेट। वाह यार, अब तो कॉन्फिडेंस क्या, अब तो पूरा आ गया, अब तो हमको और सम करने की जरूरत नहीं है, बोल सकता हूँ ऐसा मैं। पर फिर भी मैं तो दस सम का टारगेट लेके बैठते हैं अपने, तो दस सम करेंगे तो ही अपना मैक्स कॉन्फिडेंस आएगा। Practice makes the man perfect. Yes all of you. चलो एट्थ सम की ओर चलते हैं अपने, थोड़ा नया नया कुछ ना कुछ आता रहेगा, कभी प्लस माइनस, कभी फर्स्ट में नंबर आ रहे हैं अब सब में, ठीक है, तो कुछ ना कुछ नई चीजें तुम देखते रहोगे। चलो two x square minus seven x minus fifteen is equals to zero. चलो फर्स्ट और लास्ट नंबर थर्टी, फैक्टर्स बनाओ, वन थर्टी जा थर्टी, टू फिफ्टीन जा थ्री टेन जा, फोर की टेबल में आता है नहीं आता है, फाइव की टेबल में सिक्स जा, खत्म हो गए फैक्टर्स। तो मुझे बनाना है सेवन, काट दो, काट दो काट दो, क्या बचा मेरे पास, क्या बचा, थ्री और टेन। किसको साइन लेनी है, बड़े की साइन क्या होनी चाहिए, माइनस होनी चाहिए, तभी तो माइनस सेवन आएगा। तो देखो two x square minus ten x plus three x minus fifteen is equals to zero. बहुत इंपॉर्टेंट चीज यही है, माइनस प्लस माइनस, बड़े की साइन माइनस, इसलिए माइनस सेवन आएगा। चलो common, two x common, x minus five, three common, x minus five is equals to zero. आए दोनों ब्रैकेट सेम, तो सबसे पहला ब्रैकेट बन गया x minus five, दूसरा ब्रैकेट बन गया two x plus three is equals to zero. आई बात समझ में सबको, आई बात समझ में? अब तो यार छोड़ देते दो सम, क्या करोगे, करोगे हो गया, रहने दो ना, क्या करना है, आ गया तुमको इतना तो समझ में। चलो फिर भी मेरा तो मन नहीं मान रहा है, दो सम करवा के ही छोड़ूंगा मैं तो। और नाइन सम पे आते हैं अपने लोग डायरेक्टली, किस पे आते हैं, नाइन सम, ठीक है। चलो चालू करते हैं। एक अच्छा सम करा दूं क्या? हाँ अच्छा सम करा दूं एक, चलो एक अच्छा सम करा दूं। है तुम सोच रहे हो क्या अच्छा है इसमें, अरे कुछ अच्छा नहीं, ऐसे ही बोल रहा हूँ, तुमको सब आता है तो अच्छा तुम्हारे लिए कुछ होगा ही नहीं अब। चलो सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स टू जा ट्वेल्व, वन ट्वेल्व जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा twelve. Yes all of you, yes all of you. इससे ज्यादा बनेंगे नहीं बनेंगे। मुझे लाना है वन, वाओ खाली वन लाना है, हटा दो हटा दो, फोर माइनस थ्री वन होता तो है, हो गया है। So easy sum, four x minus three x minus two is equals to zero. दोनों में से कॉमन टू एक्स बचेगा अंदर three x plus two. Yes, दोनों में से कॉमन कुछ नहीं तो साइन के साथ माइनस वन, अंदर बचेगा थ्री एक्स, साइन चेंज आ गया थ्री एक्स प्लस टू और उधर आ गया two x minus one is equals to zero. आई बात समझ में, आई बात समझ में, पक्का पक्का। चलो एक लास्ट सम जो आता कम है पर टेंथ में बहुत काम आता है, रूट वाले नंबर को रैशनलाइज करना। किसको रैशनलाइज करना है, किसको स्प्लिट करना है, रूट वाले नंबर को स्प्लिट करना है। चलो x square plus three root three x plus six is equals to zero. डर गए तुम तो देख के रूट को, आधे लोग डर जाते हैं रूट को देख के। First number one, last number six, ठीक है सिक्स ले लिया ले लिया। अब देखो मुझे रूट किसका बनाना है, रूट थ्री का, तो उसको अलग कर ही दो, थ्री को अलग कर दो, बचा कितना टू, बचा कितना टू। अब थ्री को अलग क्यों किया, क्योंकि इसके मैं दो नंबर लिखूंगा, रूट थ्री और रूट थ्री। इसके मैं दो नंबर लिखूंगा, क्या क्या, रूट थ्री और root three. Yes all of you. चलो एक्स स्क्वायर प्लस, अब देखो रूट थ्री रूट थ्री तो गया, टू को कैसे थ्री में बनाऊंगा, अरे बन तो गया, two root three x plus root three x plus six is equals to zero.
दिमाग लगाना, टू प्लस वन थ्री, अरे वाह, रूट थ्री और रूट थ्री रूट थ्री। क्यों देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी ये, थ्री को अलग ले लिया, क्यों अलग ले लिया? क्योंकि मुझे उसके दो रूट थ्री अलग अलग करने थे, मुझे उसके दो रूट थ्री अलग अलग करने थे। चलो कॉमन लेते हैं, x common, x plus two root three, x plus two root three. और यार क्या कॉमन लोग को समझ नहीं पड़ा, जब भी ऐसा कुछ हो तो पहले ब्रैकेट लिख दो, अंदर वाला, अंदर वाला ब्रैकेट लिख दो पहले, सेम ही बनना चाहिए। अब देखो इधर क्या था, रूट थ्री एक्स था, एक्स अंदर गया तो क्या बचा, रूट थ्री बचा ना, एक्स अंदर गया तो क्या बचा, रूट थ्री बचा ना, हो गया। अरे यार सब इजी लग रहा है अब तो। ये हो गया x plus two root three, ये हो गया x plus root three is equals to zero. आई बात समझ में सबको? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट पढ़ा है अपन ने आज, Middle term splitting या factorization. ठीक है, factorization में बहुत सारी चीजें हैं, पर ये मेन खाली मैंने Middle term splitting पढ़ा है मेरे वीडियो में। ठीक है, मुझे उम्मीद है सबने सीख लिया होगा। हाँ, चार सम होमवर्क के देने वाला हूं मैं तुम सबको, वो तुम सबको करने हैं एनी how, और I am waiting for the answers in the comment section. ठीक है, चलो, और चारों सम तुम देखोगे तुम बोलोगे सर आपने क्वेश्चन गलत दे दिए हैं, पर क्वेश्चन बिल्कुल सही है और मेरे फेवरेट सम ऐसे ही नहीं है ये। क्या बोलते हो, क्वेश्चन गलत लग रहा है सबको? <laughs> ये रहे मेरे चार सम Middle term splitting के लिए तुम्हारे लिए। आया सबको समझ में? ये चारों सम फटाफट सॉल्व करोगे तुरंत के तुरंत, और तुरंत कमेंट सेक्शन में आंसर्स लिखोगे। यस ऑल ऑफ you, चलो bye bye, all the best, पढ़ते रहो, Maths करते रहो, बाकी सब mohmaya hai, Maths ही तुम्हारे काम आने वाला है। चलो बाय बाय।